होप आप सब लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज की वीडियो में थंबनेल से आपको पता लग ही गया होगा कि मैं दिल्ली में जो Guest Teacher की वैकेंसी आई है उसके बारे में बात करूँगी। और मैं आपको पहले बता देती हूँ कि ये जो Guest Teacher की वैकेंसी है ये स्पेशल एजुकेटर वालों की वैकेंसी है। ये जो नॉर्मल जो टीचिंग कोर्स वाले के लिए नहीं है, जिन्होंने स्पेशल बीएड या फिर स्पेशल d.el.ed या फिर स्पेशल कोई कोर्स किया है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है। और अगर आपने स्पेशल कोई कोर्स नहीं किया है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ कि हमारे चैनल पे हम लोग लेसन प्लान्स और d.el.ed, KVS, D S S B, इन सब चीज़ की रिलेटेड अपडेट देते रहते हैं। उसके अलावा और भी जो इन्फॉर्मेशन आती रहती हैं उसके बारे में बताती रहती हूँ मैं। तो एक बार आप चैनल स्क्रॉल करके देख लेना, अगर आपको लगे हेल्पफुल है तो आप subscribe कर सकते हैं, हमारी कम्युनिटी के साथ जुड़, जुड़ सकते हैं। उसके अलावा टेलीग्राम चैनल भी है हमारा, जहाँ पे मैं आप लोग से ही पूछती हूँ, सजेशन लेती हूँ और सारा जो कंटेंट होता है like lesson plan PDF form में, और सारा कंटेंट मैं वहीं पे प्रोवाइड करती हूँ। तो उसका भी लिंक आपको टेलीग्राम का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। इसके अलावा कोई आपको डाउट हो, कुछ पूछना हो, अगर आप स्टूडेंट हो या फिर अगर आप चाहते हो कि स्पेशल एजुकेशन करें, इसमें स्कोप है या नहीं है, या D S B, K V S, कुछ भी आपको डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और कोई आपके फ्रेंड है जो कि स्पेशल एजुकेटर में वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो you can send this video to him और हर। ओके, सो अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो के साथ। तो सबसे पहले ये D S S B की वैकेंसी है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से, और ये जॉब दिल्ली में ही होगी, दिल्ली में ही आपको जॉब लगेगी। और ये जो नोटिफिकेशन है वो 27 सितंबर को आया है। इसकी एप्लीकेशन डेट 30 सितंबर से शुरू हो गई है, ठीक है। तो मतलब इसकी एप्लीकेशन डेट जो है वो शुरू हो चुकी है। जब तक ये वीडियो अब जाने, कल ही आ जाएगी ये वीडियो। तो आज जो है वो डेट है, ओके, तो 5 तारीख को ये वीडियो अपलोड हो जाएगी और 15 अक्टूबर तक जो है वो फॉर्म फिलिंग का डेट है। मतलब ये वीडियो अपलोड होने के बाद आपके पास 10 दिन बचेंगे। 10 दिन में आप लोग अच्छे से फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसका कैसे आपको कोई पेपर देना है या पेपर नहीं देना है, या फिर एलिजिबिलिटी क्या है, कैसे इसमें मेरिट होता है, क्या होता है, ये सब मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो इसकी जो मेरिट लिस्ट है वो धीरे-धीरे बताई जाऊंगी। तो अब आप लोगों के माइंड में आ रहा होगा मेरिट लिस्ट ये क्या बात हुई, तो मैं आपको आगे क्लियर करती हूँ, ठीक है। फ़िलहाल आपको बस ये क्लियरिटी हो गई कि 15 अक्टूबर 6 बजे तक आपके पास फॉर्म फिलिंग का डेट है, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, बेसिक इन्फॉर्मेशन दी हुई है जिसमें से बस how to apply दे रखा है। तो देखो अप्लाई करने के लिए क्या करना है, आपको जो है वो डीओई की वेबसाइट पे जाना है, ठीक है। वहाँ पे दिल्ली Guest Teacher की जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म होगा, वहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन लिंक पे आपको क्लिक करना है और आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन मोड में ही सबमिट करना है। सारी डिटेल्स मांगेंगे वहाँ पे, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और आपके परसेंटेज, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपकी कैटेगरी, फ़िज़िकल हैंडीकैप वगैरह सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग को अपलोड करनी है। उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट स्कैन करके फिर अपलोड करने हैं। मुझे कमेंट आया था कि डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो रहा है करके, और उन्हीं ने मुझे बोला था थोड़ा हेल्प कीजिए, थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए। तो डॉक्यूमेंट अगर अपलोड नहीं हो रहा है तो आप गूगल पे जो है वो डॉक्यूमेंट मिनिमाइज़र करके कुछ होता है, वहाँ से अपने डॉक्यूमेंट का साइज़ आप मिनिमाइज़ कर सकते हैं। मिनिमाइज़ करने के बाद, क्योंकि ना वहाँ पे देख लेना, वहाँ पे साइज़ लिखा हुआ रहता है कि फिफ्टीन के बी या फिफ्टीन एम बी तक वीडियो जाएगा, सॉरी फ़ोटो जाएगा या फिर जो भी हुआ, तो आप लोग साइज़ को मिनिमाइज़ और मैक्सिमाइज़ करके आप देख लीजिएगा, क्योंकि वहीं पे दिक्कत आती है, ठीक है। इसके बाद आपको फाइनल एप्लीकेशन जो है वो अपना सबमिट करना है और अपना सारा इन्फॉर्मेशन चेक कर लेना है और कैंडिडेट को फिर उसके बाद अपनी फ़ाइनल कॉपी जो है वो आपको डाउनलोड करके रख लेनी है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे एग्ज़ाम होता है कि नहीं होता है। तो यहाँ पे जो है वो एग्ज़ाम नहीं होता है। Guest teacher की वैकेंसी के लिए एग्ज़ाम नहीं होता है, चाहे आप स्पेशल एजुकेटर के लिए कर रहे हो या फिर आप नॉर्मल के लिए कर रहे हो, एग्ज़ाम यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे जो है वो मेरिट लिस्ट बनती है और मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आपकी Guest teacher की जॉब लग जाएगी। अब मेरिट लिस्ट के अंदर जो जो डॉक्यूमेंट वो मांगते हैं उसी के अकॉर्डिंग वो आपका मेरिट बनाते हैं। मतलब उसके अंदर आपके ट्वेल्थ क्लास की स्कोर मांगते हैं और आपका डीएड का स्कोर मांगते हैं या फिर बीएड जो भी किया है आपने उसका स्कोर मांगते हैं और शायद ग्रेजुएशन, मतलब ऐसे ही कुछ क्राइटेरिया है जिसका तीन चीज़ का स्कोर मांगते हैं, उसको ऐड करते हैं, उनका एवरेज निकालते हैं और उन्होंने जो मेरिट बनाया अगर आप उस मेरिट से पास हो गए तो आपकी जॉब लग जाती है, ठीक है। यहाँ पे आपको एग्ज़ाम नहीं देना होता है, ऑलराइट। अब और हाँ, डीओई का डायरेक्ट लिंक जो है मैं आपको अपने टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूँगी और टेलीग्राम का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों पे आप टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप टेलीग्राम पे आपको डीओई का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जो है वो आप लोग डायरेक्टली अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। और टेलीग्राम पे और भी अपडेट्स आपको मैं देती रहूँगी टाइम टू टाइम। इसके अलावा अब हम पढ़ लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। देखो, टीजीटी की पोस्ट निकली है स्पेशल एजुकेटर के लिए, जिसके लिए आपको ग्रेजुएशन चाहिए, आपके लिए बीएड चाहिए, ठीक है। और स्पेशल एजुकेटर में ही आपके पास बीएड होना चाहिए, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन भी है तब भी चलेगा। और ये देख लो आपको पूरा आ, मिल जाएगा इस तरीके से। और हाँ, आपका सीटेट पेपर टू क्वालिफाइड होना चाहिए। पीजीटी पोस्ट के लिए मास्टर्स डिग्री चाहिए, बीएड भी चाहिए, ठीक है। और अगर कोई स्पेसिफिक आपने कोई डिप्लोमा किया हुआ है स्पेशल एजुकेटर में तो वो भी चलेगा। उसके अलावा यहाँ पे मेंटल रिटार्डेशन और डिसेबिलिटी कोई डिप्लोमा किया हुआ है, मतलब कोई स्पेसिफिक डिप्लोमा किया हुआ है ना आपने, जैसे ये ये इस तरीके से, तो ये भी चलेगा। और इसके साथ साथ आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए आपका आरसीआई के साथ, ठीक है, रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया के साथ रजिस्ट्रेशन चाहिए। और अगर आपने बीए प्लस बीएड किया है विजुअल इम्पेयरमेंट में या फिर डेफ में, किसी में भी किया हो तो अप्लाई कर सकते हैं। ये पूरा लिंक जो है और डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन का लिंक, मतलब मैं लिख के बताती हूँ, तो ये वाला लिंक जहाँ से मैं आपको अपडेट प्रोवाइड कर रही हूँ, प्लस डीओई का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक मेरे कमेंट सेक्शन में है, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में आप टेलीग्राम का लिंक क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको ये दोनों लिंक मेरे वहीं मिल जाएंगे। फिफ्टीन अक्टूबर लास्ट डेट है, अप्लाई कर सकते हैं और डीओई की साइट पे जाके डायरेक्टली, और जो ये लिंक प्रोवाइड करूँगी वहाँ से आप बेसिकली एक बार अपना गो थ्रू कर लेना एलिजिबिलिटी को, ठीक है। उसके बाद अगर रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेशन, हाँ तीन पोस्ट निकली है, टीजीटी, पीजीटी और रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेशन की, जिसके लिए आपको मास्टर्स डिग्री चाहिए, स्पेशल एजुकेटर में बीएड चाहिए, या फिर आपके पास बीएड होना चाहिए और कोई स्पेशल प्रोफेशन होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, मतलब ऐसे ना इसमें कॉम्बिनेशन बता रखे हैं, या फिर आपके पास B A plus B Ed होना चाहिए, या फिर आपके पास, और हाँ ये ज़रूरी है, मैंडेटरी है कि आपके पास आरसीआई होना चाहिए, मतलब रजिस्ट्रेशन होना चाहिए रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया के साथ, और आपके साथ आपके पास वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए स्पेशल या फिर इंक्लूसिव बच्चों के साथ डील करने का, अगर आपको आरसीसी में करना है तो, ठीक है। अब इसमें एज लिमिट पढ़ लेते हैं। तो एज लिमिट क्या बोला है, अगर जनरल कैटेगरी से है तो थर्टी ईयर एज लिमिट है, अगर एस सी एस टी से हो तो थर्टी फाइव फाइव ईयर का आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा, मतलब आप थर्टी फाइव तक अप्लाई कर सकते हो अगर आप एस सी एस टी से हो। अगर आप ओ बी सी से हो तो आप थर्टी थ्री तक अप्लाई कर सकते हो, तीन साल का रिलैक्सेशन मिल रहा है। अगर आप फिजिकल हैंडीकैप से हो तो आप चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हो, दस साल का रिलैक्सेशन मिल रहा है। अगर आप S C S T and P W D से हो तो आपको पंद्रह साल, मतलब आप फोर्टी फाइव ईयर के हो और अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हो स्टिल आप अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप पी बी सी या पी डब्ल्यू डी से हो तो आपको थर्टीन ईयर मतलब फोर्टी थ्री ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये बेसिकली एक एज क्राइटेरिया है जनरल कैटेगरी का, ठीक है। अब यहाँ पे सॉरी बाकी सारी कैटेगरीज का भी। अब यहाँ पे आता है कि क्या प्रोसेस है। तो मैं आपको प्रोसेस मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं होता है। यहाँ पे जो है वो आपसे टेंथ क्लास के मार्क्स पूछे जाते हैं, ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स और डीएड के मार्क्स पूछे जाते हैं। तो आपको क्या करना है, अपने मेरिट बनानी है बेस्ट फाइव मार्क्स को कैलकुलेट करके, मतलब आपके टेंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में जो आपके बेस्ट फाइव सब्जेक्ट्स थे उनका परसेंटेज निकालना है और वो यहाँ पे फिल करना है। और डीएड में आपका पास जो d.el.ed होगा, जो भी d.el.ed या बीएड जो भी कोर्स होगा, तो उसमें आपके पास लास्ट में जो कंबाइंड मार्कशीट आती है तो वहाँ पे लास्ट में आपका परसेंटेज होता है, वो वाला परसेंटेज डालना है। बट टेंथ और ट्वेल्थ के लिए आपको टॉप फाइव मार्क्स डालने हैं, ओके। तो बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि मैम हम बेस्ट फाइव डालें या बेस्ट फोर डालें या फिर सारे डालें। सारे मत डालना बिकॉज इसमें खुद बेस्ट फाइव बोला है, सारे डालने से मेरिट थोड़ी कम हो जाती है, आप लोगों की कट ऑफ मतलब मार्क्स थोड़े कम हो जाते हैं, इसलिए टॉप फाइव मार्क्स डालने हैं टेंथ और ट्वेल्थ के, और डीएड के आपको डालने हैं सारे मार्क्स, ठीक है। d.el.ed का तो सारा डालना है आपको, जितने भी शायद बारह पंद्रह सब्जेक्ट्स होते हैं, एस सी पी वगैरह सब कुछ, जो लास्ट में टोटल मार्क्स होते हैं ना उसमें से सारा परसेंटेज निकालना है। और d.el.ed के परसेंटेज कैसे निकालते हैं उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, तो आप लोग चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। अगर आपको चाहिए वीडियो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं नई वीडियो बना दूँगी न्यू अपडेट्स के साथ, ठीक है।
और आपके टेंथ के मार्क्स की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी परसेंट ली जाएगी, ट्वेल्थ की थर्टी परसेंट ली जाएगी और डी एड की फोर्टी फाइव परसेंट ली जाएगी, ठीक है। इस तरीके से ये लोग आपका रिक्रूटमेंट वेटेज बनाते हैं और टोटल हंड्रेड मार्क्स होंगे। अब आते हैं सैलरी। सैलरी क्या होगी? तो सैलरी अगर आप रिसोर्स कोऑर्डिनेशन सेंटर कर रहे हैं तो आपकी एक दिन की salary one four four five होगी, ठीक है। तो एक दिन की salary one four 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 five होगी और अगर आप महीने में पच्चीस दिन जाते हो तो आप इसको पच्चीस से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। पीजीटी की भी आपकी वन फोर फोर फाइव होगी। टीजीटी की एक दिन की सैलरी फोर्टीन हंड्रेड फोर होगी। तो अगर जैसे फोर्टीन हंड्रेड थ्री है तो अगर आप महीने में चौबीस दिन जाते हो तो जो आएगा वो आपकी एक ग्रॉस सैलरी होगी। और जब आप Guest teacher में होते हो तो आपको कोई वैसी फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती जैसे आपको परमानेंट में दी जाती है, ठीक है। इसमें सीटेट क्वालिफाइड ज़रूरी है और मिनिमम आपके पास अगर आप पीजीटी के लिए कर रहे हो तो मास्टर्स होना चाहिए और बीएड तो मैंडेटरी है ही। लास्ट डेट पंद्रह अक्टूबर है अप्लाई करने की। इसके अलावा दिल्ली Guest teacher की वैकेंसी के ऑनलाइन फॉर्म जो है तीस सितंबर से निकल चुके हैं, ठीक है। और ये डीओई की तरफ से आया तो इसमें जॉब लोकेशन जो है दिल्ली ही होगा। अगर आप कहीं और से भी फिल कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं, बट जॉब लोकेशन दिल्ली होगा, ठीक है। तो ये पूरी वीडियो थी। इस वीडियो में मैंने आपको एलिजिबिलिटी, मेरिट, एग्जामिनेशन, लोकेशन और कैसे क्या क्या स्टेप्स हैं सब बता दिया है। बाकी आपको सारी अपडेट्स टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much.